मेरे हार कत्रे जाने में सोई जो मिलकी बिचनी होई मेरे दुल्हा, मेरे दुल्हा चर्चा प्रारंब होत है सुनों साथ चित दे बजू राज शामा श्री प्राणनात सक्की जीवन हमार आये शिरी महमत कहे साथ जी भया चर्चा का वक्त अब तम सुनियों चित दे लाल आगे आये बैठे इन तखत श्री महमत कहे ए मौमिनों चिन पर हुआ मेराज सो खास खास उमत है तन मारे डारत हक काज तन मारे डारत हक काज तेरा बर्स माया मिने अच्छना तरी धाम दने स्री लादासी के धामर्दे से बित्दक के उस पर संग का वर्ण कर वा रहा कि श्री मेराज गौवर्धन जो उनके बड़ी बराता है उनके देध्या की प्रस्जात काभी सोक्मन मेंसे होने लगते बच्पन से ही जिनके साथ खेला गोदा था, जिनके साथ परमधाम का विरिस्ता, सगे भाई का रिस्ता, एक साथ बाणी चर्चा सुनना, एक साथ घर अना, उसका वियोग भी काफी कष्टकारी हुआ स्रीदेवचन जी के मुखारवेद से जब बीपरमधाम की बाते सुनते हैं, अखंड ब्रज रास की बाते सुनते हैं, तो उनको विरासताता है, कि क्या मैं जब परमधाम की आत्मा हूँ तो मैं परमधाम को नहीं देख सकता। मेरे अंदर जब परमधाम का कूर है, सद्गु माराज के अंदर राजी बैठी हुई है, राजी से भी हमारा नाता है, तो क्या राजी सद्गु माराज से परमधाम का बढ़न करवा सकते हैं, मेरे से को नहीं करवा सकते हैं, जब मेरी भी आत्मा परमधाम की हैं, सद्गु मा नहीं दिखाई बढ़ता कि मेरे अंदर अउगुण है और अउगुणों को दूर करने के लिए एक ही तरीका है कस्नी कर्द क्या होता है अपने को कष्ट साधि साधनाओं से गुजारना साधना कतादपरी क्या होता है साध्य है अच्छरादित साध्य को पाने के लिए जो प्रिक्रिया अपना ही जाती है उसको करते हैं साध्या साध्या के कई अस्तर है एक साध्या तो होती है माममार्गी जिसे परमात्मान न प्राप्ट हुआ है ने कभी होगा, जिसमें तंत्रिक प्रक्यारिक की जाती है, दूसरी जो पत्ति होती है दक्षुमार्गी, दक्षुमार्गी यानि सात्विक मार्ग, जिसमें परमात्मा का चिंत और मनन ध्यान किया जाता है, सुद आहार विहार रखा जाता है, इसके अंदर गत्वी कई पत् iben भाए बहुत कम खाने वाले का सीद्ध होता है जो दिन रात जगा करता है उसका भी इसद्ध नहीं होता और जो बहुत सोता है उसका भी धहम कहीं न कहीं अपने को कसोटी से सरीर को कश्ट महीं साधनाओं से गुजारना शुरू कर देता है बुद्ध ने यह किया था बुद्ध प्रतिन अन्न का एक दाना खाते थे परिड्याम क्या हुआ सरीर में चलने की सकती नहीं लगई थे उठने की सकती नहीं लगई थी पेट अंदर की तरफ देश चुका था आँखे अंदर की तरफ सरीर के बाल थे ही नहीं सरीर के बाल चढ़ गए थे कितनी कठोर साधना से गुजारा था धूप में बैठे हैं अभी हम लोग तो कमरों के अंदर बैठे हैं कंबल से टर सबका प्रिवक कर रहे हैं एक राजकुमार जीस ने कभी थंड़क न देखियो प्रिवक्ष के नीचे साथ वर्सर आ गया सरीर कोई कपड़ा है नहीं कि वर कपड़ में एक छोड़ा सबस्तर लपेट रखा है उनको लूप भी लगती होगी सीत भी लगती होगी बर्सा हो रही है सब छिल लए उनको ये लगा कि इतनी कश्ट साथ इसाधना करूँगा तो मुझे ध़त प्राप्त हो जाएगा जयान प्राप्त हो जाएगा या लोग ये सोचते है कि में परमात्मा का सब छतकार हो जाएगा महराज से भी यही बात होती है उन्होंने सोचा कि सोने के अंदर माया रहती है इसलिए एक दिन गए अपने पत्नी के सारे अभूर साद ले जाकर सद्गुमाराज के चलनों में आए कहा जोकर करते हैं कि सुधु महराज आप मेरे अगुण बताईए देवज़न जी करते हैं कि भाई तुमारी अंदर कोई अगुण नहीं तु परंध हमकी इंद्रावती आत्मा है आत्मा के अंदर कोई विकार होता ही निए फिर देरे देरे उदरते आर घडाया अपना आर घ सब देते हैं कि ये राह में मिलेगा तो मुझसे संसार की बाते करेगा और मेरा ध्यान अपने प्राण प्रेतम से अलग हो जाएगा संसार उनके लिए सपने जैसा लग रहा है पत्नी है परिवार है लेकिन किसी से उनको अलगाव नहीं रागिया है कि एक ही तमन्ना है कि आप अधे ये हैं कि क्या औगुणों की कारण दरसन नहीं होता यह बात काफि अफ्мы आध आध करों से ब्रंका दर्शन नहीं होता एक मल्डलमादलो तो मल उसे में मञठ तरह बठ यह हो सकता पैसी हैत्व うब होता है के विकार रहेंगे तो मन उसी में बटकता रहेंगा और दर्शन नहीं हो सकता दूसरा है विक्षेव विक्षेव का अर्थ होता है दर्पण है जैसे दर्पण के उपर धूल जम जाएगी तो उसमें अपना प्रत्विम नहीं दिखेगा यह है मल हमारे मन यदि विकारों से ग्रशित हो जाएगा तो उसी में आनद मानने लगेगा वो परमात्मा से प्रेम नहीं कर पाएगा दूसरे ही दिखेव यादि विलता डूलता तरपण रहें तो बढ़ियां से अपना चेहरा नहीं दिखा जा सकता यदि हमारे मन में राजी के प्रती एक निष्ट प्रेम नहीं है प्रेम तो संसार में सबसे अच्छे समंद्धी निभाने ही पड़ते हैं माता, पिता, गुरु, अचारी, भाई, भयन सबसे मज़ुर समंद्ध बनाने ही पड़ते हैं लेकिन पहली प्रात्विक्ता राजी क्यों होनी चाहिए यदि हमारा मन राजी की तरफ कम लगता है और उक की तरफ ज़्यादा लगता है तो राजी काम मिलेगे एक पजारी जी थे, मेरी आँखों देखी गटना है कोई बैन मिलने आई थी तो चोपाई भोग लगा रहे थे एक चोपाई अंदर मंदिर में जाते थे उनको रहा तो जाता नहीं थे फिर बाहर आकर के बात कर जाते पिर अंदर जाकर एक चोपाई बुलते क्योंकि उत्र-दोपर के बोजन का समय हो गया थे भोग भी लगाना था लेकिंगे उनका मन कहा अटका हुआ था उसमेला से बात कर देंगे फिर एक चपाई बोलने फिर आ जाए मैंने कहा कि पुझारी जी या तो पहले बात कर लेजिए या पहले भोग भो लगा लेजिए क्यों मन है नहीं चावा तरफ भाग रहा है हमारा वो प्रेमी हमारा वो प्रेमी भाई के बिना रहा नहीं जाता पत्नी के बिना रहा नहीं जाता पत्नी के बिना रहा नहीं जाता कहां से राजी मिलेंगे यह हैं विक्षे और तीसरा है आवरण, दरपड के उपर कागज रख दीजिए, अब चेहरा देखिए, दरपड मही रहेगा, लेकिन आपको दिखाई ने पड़ेगा, हमारे चित में यदि संसार के सुखों की इतनी कामना हो कि वो राजजी से ज़्यादा इच्छी लगें, तो भी राजजी का दरसंगी बसकता है, तीन करण है, लेकिन एक चीज है, लोहा काला होता है, उसमें जंग लगे होती है, आप जंग लगे लोहे की कालापन को देख करक कि ये तो जंग लगा है, काला को लूटा है, कैसे साफ होगा, तो इसी टेंसर में सारा समय बेदीत हो जाएगा, लाप कुछ नहीं है, आप आँख मुदकर उसको दहकती हुई अग्ण के अंदर डागते जिए, क्या होगा, लोहा गरम होगा पहले, उसके बाद उतना दहकन समद, लोग अहंकार के सारे विकार जलकर के राख हो जाएगे, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, आप सारे जीवन तपस्या कीजिए, गौतमवद की तरफ तपस्य भी आप बनने ही पाएगे, सुकदेव की तरफ ब्रमचारी आप बनने ही सकते, संकादी की तरह पर तभी नहीं हो सकते हैं कि माले के गुपा में जाकर बैठ जाना, लेकिन इन महान विपुतियों को अक्षरातीत नहीं मिल पाया और आपको मिल जाएगा, किसलिए? क्योंकि अक्षरातीत के प्रेम में सरुप का जियान आपको है, आपको मालब है कि युगल सरुप की आपने कर जाने थे, चलने की ताकत नहीं थे, कोष्ट देने से प्रियतन के मिलन का कोई समद्र नहीं है, हाँ, समन होना चाहिए, समन का ताथ परिक्या है, एक तो होता है दमन, अपनी इक्षाओं को जबरजस्ती दबा देना, सुगर के रोकिको कितना भी कहिए कि भई सु अपने नहीं खायागा, लेकिन अपनी भावना को दबाये दबाये, जब अकेला पाएगा तो ज़रूर सारी इक्षाओं को दबायेंगे, तो ज्वाला मुखी बलकर के फूटेंगी, ऐसी इस मांसिकी सिति किजिए कि इक्षाओं पैदा ही नहीं हो, उसको करते हैं समन, वि कांत में बैठ कर विचार करें कि सरार लोग इतने पीते पीते सारी उमर गुजार देते हैं, किसी की सांती नहीं होती तो मेरी कहां से सांती हो जाएगी, और पहले ही उसको देखना भी नहीं चाहेगा, ये विवेक जब जागरित होता है, तो मनुस विशों से स्वता ही नि तो दे नहीं सकता, सांती के परव्रम के पास है, ये विवेक जब जब जागरत हो गया, तो विशों से निवर्ति सुत ही हो जाती है, अन्यता प्रिधावस्ता में भी इंद्रिया भरे सितिर हो जाए, मन में तृष्णाओं की बार और ज्यादा बढ़ जाती है, इसलिए ज सत्सन सुनो, परमात्मा की भक्ति करो, कर देगे की समय ही नहीं मिलता है, क्योंकि उनका मन बढ़ापे में चंचलता को बराप्त हो गया होता है, इसलिए विवेक से विश्यों की निवर्ति की जैसे, ये स्वां के दर्शन में बताया है, अही निवल निवत, सर्प जैसे के अमली को काट देते हैं, छिन हस्त वत्वा संखिकाई शुत्र है, जब अमली कट जाती है, तो विश से निवर्ति हो जाती है, हम यदि मोग करेंगे कि अपनी इतनी सुन्दर अमली को क्यों काटे, तो विश अंदर प्रविस कर जाएगा, और हमारे लिए घातक हो जाता है, मनीशियों का कथन है, जिन्दगी भायर हार करता रहेगा मांस का, किड़े मकोड़ों को खाता रहेगा, मेटक खाता रहेगा, बात को देखे, जिन्दगी भायर पसूं का मांस काता रहेगा, क्या उसके पास त्रिप्ती है, वो भोग योनी है, तृष्णा को त्रिप्त करने के लिए तो उस योन यह जिसमें विचार किया जा सकता है कि मैं क्या इस विशे से त्रिक्त हो सकता हूँ कि नहीं तुमाखों खाने के जिसको लट बढ़ जाती है लाक समझाईए छोड़ना उसके लिए कुठेल होता है तुमाखों में कोई स्वाद नहीं सरावी को सरावी अम्रित के समध दिखाए देती है अफिमची को अफिम ही लगता है कि यह सबसे बड़ा बिन जगए उसके मन में वासना है और वासना का जितना ही सेवन किया जाता है संसकार उतने ही मजबूत होते जाते हैं जैसे आज किसी ने एक घूट सराव पिया कलको दो घूट चाहेगा परसो तीर घूट चाहेगा उम्र जैसे जैसे बढ़ती जाएगी समय बित्ता जाएगा उसकी तृष्णा और बढ़ती जाएगी यदि उसके अंदर विवेक जागरत हो गया कि नहीं इससे मुझे सांती नहीं मिलती है भोगाद ना रग सांती हैं मुनिवत सौवरी मुनी थे सांक्य का यस्त्र है कि भोग से कभी भी सौवरी मुनी की तरह तृष्णाओं की सांती नहीं हो सकती है बच्पन से जंगल में जाकर के घोर दब करने लगे आधी से ज़्यादा उम्र बित जाती है एक बार नदी में एस्टनान करने जाते हैं वहां एक मचली का जोड़ा नदी के अंदर क्रिड़ा कर रहा होता है उन्होंने सोचा कि मुझे तो मालू में नहीं कि ग्रिष्टी क्या होती है ये देखो मचली का जोड़ा कितने प्रेम से विहार कर ला है मैं भी तो देखो विवा होता क्या है मांधाता कि बास गई और मांधाता कि पचास कर्याओं से विवा किया पचास कन्याओं ने उनका अपना पते चुन लिया, दीरे दीरे उनकी साइगण संताने हो गए, एक दिन उनको वहरागी होता है, अरी मैं जंगल में रहने वाला, सब को छोड़के परमात्मा के ध्यान में रहता था, और मैं किस जंजान में फस गया हूँ, तुरंत अपना न अपने में घी डालने पहरे, उसकी लप्टे और तेज होते जाती हैं, वैसे ही इक्षाओं के भोग से इक्षाओं कभी भी सांत नहीं होती हैं, लेकिन बढ़ते ही जाती हैं, लेकिन विवेक तो सौभर को इसा लिया आया, क्योंकि उन्होंने पहले में घोर तब कर रखा परमात्मा के भक्ति कर रखी थे । जिसके हुरते में जान का परकास नहीं है, सत्संग का बलने भाति नहीं है , वो तो भिचारा एक बार योदी कीच अच्च inv में फस गया, जिसे गंगार के किनारे समंधर के किनारे योदी दलदल हो, अच्छाओं एक बार पहले फस जात जैसे पतिंगात दिपक की अत्मी में चलकर राख हो जाता है। इससे बचने के लिए मनिश्यों ने सोचा कि हम इनका बिल्कुल त्याग कर दें। लेकिन यदि मन नहीं मरा तो इंद्रियों को हट पुर्वक रोखने से कोई लाग नहीं होता है। हाँ यह चरूर है कि समन भी कारी करता है और दमन भी कारी करता है। लेकिन समन पहले होना चाहिए दमन बात में होना चाहिए। जैसे सूर्दास जी ने एक खुबसूरत इस्त्री को देखा। वैरागे तो उनको हो चुका था। लेकिन पानी पीने गए। खुब्सुरत इस्त्री को देखा, उनके मन में विकार आया, उन्होंने सूचा कि मैं आँक से देख करके मेरी में विकार आया है, उस बहन से सुई मांगा और अपनी आँखें फोल ले, आँक का कोई दोस नहीं, दोस किसका है, मन का है, इन्ही आँकों से जब हम मा को देखते हैं तो चलड़क होते हैं। भाधन को देखते हैं तो प्रेम हाता है। आफ़्िय को उसी दिष्टक्र क्यों नाइग से लिए घृत कर दे कुंछता है। हाथों का कोई दोस्त नहीं आखोंrod का दोस्त नहीं इसी जीवा से हम मांस का सेवन कर सकते हैं, इसी जीवा से हम फल फुर्खा कर भी जीवन कुझार सकते हैं दो सी कौन है मन, मन भी बिचारा क्या करेगा मन तो सत्व रज्टम के बिद्धन में है यदि सत्व रज्टम साम्य अवस्था में रगते हैं तो सिष्टी होती ही नहीं रोजगुण और तमगुण को हटा देजिए कि अलसुत सात्विक अवस्था में आ जाईए तो ज्यान का प्रकास अवस्थे होगा जिसमें अल्प मातरा सात्विक अहर भी मातरा से ज़्याधा हो जाएगा तो वह सात्विक नहीं आ पाएगा उससे साधना नहीं होसकती है आप कहते हैं कि दूर्थ सात्विक profess peine एक लिटर साधना ध्यान में बैटने से पहले यदि आप एक लीटर दूद पी लेजे तो कहां से ध्यान लगेगा, कहेंगा कि फल साथ दीक है, फल भी आप दो किलो फल खालेजे, मेवा खालेजे, आप ध्यान में बैठ जाए, ध्यान कहां लगेगा, कुछ भी खाईए, अल्प मातरा में खाईए, लेकि इतना ना कम कर द अति वे जा रही थी, उसका असे था, बीड़ा के तारों को जोर से न खीचो, नहीं तो वो तूट जाएगे, बीड़ा के तारों को धिला न करो, नहीं तो वो नहीं बजेगे, उन्होंने सोचा कि मैंने तो अति कर दिया, खुब धुब मैं बैठता हूँ, खुब ठंडे म मौसम में खुले आँ बैठता हूँ, भोजन इतना कम कर दिया हूँ कि बैठने तक की ताकत नहीं है, चलने की ताकत नहीं है, महसिस्क ने काम करना बंद कर दिया है, तो साथना कहां से होगी, सुझाता कि जब खीर खाते हैं, सरीर में सकती आती है, तब दिर्ण प्रदिच नहीं होगानी, और इसी दिर्ण कल्ब में साथ दे, साथ राथ समाधे में बैठे रहती है, और तब बुधत को फ्रफठ हो जाते हैं, हम संदर साह से भी भूल होती है, हर साधक से होती है, मेरे से भी होचकी है, या सब से भूल होती है, सब यह सोचते हैं कि कहीं हम भी भ selection छोड़ देंगे तो राची हमें दरसंदे देगा हाँ हफसे में भी आगे पर्णन आएगा हफसे में भी इंद्रावती चिनिये किया लेकिन हफसी में वीरा की चरम आवस्ता थी, उसमें सरीर का ख्यारी नहीं था लेकिन जब हम संसार में रह रहे हैं, चल फिर रहे हैं, चर्चावारी सुल रहे हैं उसमें भोजन की अतदी कमी से, क्योंकि चलने में उड़ जा तो खत्म होगी जो चल फिर रहे हैं, सारे कारी कर रहे हैं, उसमें सरीर को उड़ जाने मिलेगी, तो क्या होगा? सरीर में, वो सकती रहे की नहीं, और परिडाम यह होगा, कि हमारे ध्यान में बाधा पड़ेगी. ध्यान का ताद पर एक लक्ष को इस तरह से अंतर दिश्च से देखना, कि उसके सिवाय कोई और नजर ना आए. योग दर्शन का पहला सुत्र होता है अथ्योग अनुसासनम. योग अनुसासन कभी से हैं? राजकुमार सिदार्थ को कोई महर्दर्शक नहीं मिला था. मिराज के सद्कुर्माराज तो सामने है, लेकिन उन से बिना बताये, चोरी छेपे अपनी मर्माने तरीके से कर रहे है. समझ्या यह है. यदि मिराज देवचन जी से फूचते कि सद्कुर्माराज बताये, मैं कैसे ध्यान करूँ? तो सद्कुर्माराज कभी नहीं कहते कि तुम पैसे बर आहर काओ. लेकिन अपने तरीके से उनने सोचा, कि अपने अगणों को दूर करने का तरीका यही है, कि मैं आहर छोड़ दो चाहे, कुछ भी हो जाए, मुझे परन्दाब दिख जाएगा. हाँ, कुछ असर तो होता है. जैसे जैसे अहर कम होता जाता है, संसार से लगाओ कम होता जाता है, नित्रा कम गणती है, कि मैं राजी की तरह प्रेम मरता जाता है, और इसका परिड़ाम क्या हुआ? अपना आपादेखिया कि अगार कूरत्थ. सरीर तो जरजर हो गया हड्डियों का धाचा रहा जाता है लेकिन अपना आपा देखिया अपनी परात्म का दर्शन कर लिया ध्यान के दोरा धाम फिरवल्या चौगिरत तब स्री मू आगे धाम फिरवल्या चौगिरत सारी बाहरी परिक्रमा रंगमाल का द्रिस मूल मिलावे में जाकर अपनी परात्म को देख लिया इसका सोटी का फन लिया हुआ सुंदर साथ के सामने एक बहुत बड़ी उल्जट पैदा कर दी जाती है कि सुंदर साथ चाली साल से पहले आपको कोई भी दर्शन नहीं हो सकता यह समिध्य बात है कहीं बाड़ी में नहीं लिखा है कि 40 साल से पहले दर्शन नहीं होगा पहले बार देवचन्जिक के कब दर्शन होता है जब 16 साल की वस्ता है ँदसया कब होता है जब 25-26 साल की वस्ता चित्वनी में सद्वॉर दरनी देवचन्जे के छरता अखण वच में जाकर अपने दाम डनी का दर्शन करती है बाढ़मुकंत के रुप और और तीसरी बार तो 40 साल की अवस्था में उनको सारा जागनी का भार्ष उपना है यह जरूर है कि परिपक को अवस्था 40 साल में आती है और 40 साल में मन में संचारिक सुख्यों के प्रतिसोंभाय के रूप से विर्प्ति हो जाती है यदि विवेक जागरत है तो स्री मिराज के उम्रहें इस समय लगभग 26 साल से उपर यानि 27-28 साल क्योंकि 1703 में स्री देविचन जी के अदेश से उनको जाना पड़ता है अरव की तरह 1675 में जन्म होता है 1700 के बाद बिक्रम समझ 1700 के बाद उनके अंदर विरा के आफ्ट दखनी लगती है यानि 26 साल के उम्रह में भी मिराज के साथ वह इकटना होती है यदि मिराज 27-26 साल के वस्ता में अपनी परात्म को देख सकते हैं तो यह कोई भी सिदान्त माने नहीं हो सकता कि 40 साल से पहले दरसनी हो सकता है यदि आपके उम्रह साथ साल भी है अंदर दिश्राओं के अगनी जल रही है तो सारी 17 साल के भी हो जाएए 90 साल के भी हो जाएए कभी दरसनी होने वाल जिसने अपने हिर्दे को पवित्र कर लिया मन की चंचता से अपने को अलग कर लिया शरीर से अपने को परिस मज लिया परात्न की भावना से डुब गया और राजी का किसी भी छण सा च्छतकार कर सकता है समय का कोई बंतर नहीं कि वर एक चाहिए प्रेम की अगनी में स्वयम को डुबो दे रहा आप ये मत सोचा किजिए कि मेरे अंदर काम है गुरूत है जीव के अगुण है आत्मा जीव के उपर बैट कर जीव के गुण और दोसों को देख रही है कि जीव संती पाने के लिए क्या करता है जीव परमात्मा को पाने के लिए कौन-कौन से रास्तिय अपनाता है और विश्यों में किस तरह से फ्रसता है आत्मा विश्यों से जीव को विरह में तरपाने के लिए राजी की सुभा में अपने को डुबोना शुरू कर देजी, जैसे अगनी के अंदर लुहा डाला जाता है, तो लुहा भी अगनी की समान बन जाता है, जैसे जैसे राजी की चित्वनी में आप डुपते जाएंगे, आपके विकार वैसे ही दूर होते जाएंगे, इसलिए नक अवसे मिलेंगे, यदि कोई कहता है कि आपको राजी नहीं मिल सकते हैं, आपको राजी का दर्सन नहीं हो सकता तो आप कहा देजिए कि वहाई आप अपने मेस्जिस के कहीं जाँच किराने चीए, हर आत्मा को अधिकार है, पाने का ये कोई बंदने की कल विरक्त कोई मिलेंगे, यदि गिरास जीवन में रादते वे, आपका मन निर्मल है, राजी के प्रतिय टूट आस्ता है, एक निष्ट प्रेम है, संसार की कोई सकती नहीं जो आपको राजी से मिलने से बादा कर दे, यदि पहले ही कोई हीन भावना से गर्षित हो जाएगा कि मुझे राजी नहीं मिलेंगे, तो मिलेंगे कहां से? आप अपना अधिकार रखिये कि मुझे राजी को पाना है, कमरे के खड़कियों को बंद कर दीजिए, दो बहर का सुरज जोगा हो, कमरे में तो उन्दे रही रहेगा, आप अपने सक्ती को पहचानते ही नहीं कि आप कौन है, आपको तो घंटे-घड़ियार में फसा दिया गया, हाथ में माला पकड़ा दी गई, बस कह दिया जाएगा, परसाद खाते रहो, परिक्रमा करते रहो, तुम ग्राश्टियों तुम्हें राजी नहीं मिलने वाले, आखेर गौतम ग्राश्ट थे, स्ष्टि में सबसे बड़े योगी भगवान, स्वी भी ग्राश्थ हैं, योगिराज स्रिकृष्ष्ट भी ग्राश्थ हैं, मर्यादा प्रशतम राम भी ग्रहस्त हैं वसिष्ट भी ग्रहस्त हैं विस्वमित्र भी ग्रहस्त हैं लेकिन ग्रहस्ती में रातकर इन्होंने ध्यान साधना में अपने को लगाया ग्रहस्त भोग विलाज के लिए नहीं बनाए ग्रहस्त का घर भी एक मंदिर होना चाहिए यह यदि हर बेक्ति सोचे कि मेरी आत्मा का समद्ध उस अच्छा दीर से है, मैं अपने काम, क्रोध, मद, लोग को अंकाल को दूर कर अवसी परमात्मा को पा सकता हूं, तो एक दिन अवसी पा लेगा, अब मिहरात का भी तो विवा हो चुका है, फूल भाई उनकी पत्नी है, पत अकार को रत, हाँ, ये गल सरुक की इच्छा भी अभी नहीं बस पाई, वहीं, समय पहर, बाल भाई, जो गंजी भाई की बहन होने के कारण, सद्गु महराज की बहुत मोलगी थी, मोलगी उसको कहते हैं, जो बहुत नदिकी हो, हर बात कह लेता हो, कोई मर्यादा ना देख बाल भाई, कहती हैं सद्गु महराज से कि, सद्गु महराज, एक भाई तो पहले चला गया, कसोटी करते करते, और ये भी जानी को तयार हैं, आप क्या सोच नहीं रहें, आप मिराज की हालत देखियें, इन्होंने क्या कर रखा हैं अपने को, खाना पीना सर छोड़ दिया हैं, सरी पीला पड़ गया है, ताकत है नहीं चलने की, आप इनको समझाते हैं को नहीं, सद्गु महराज कहते हैं कि, ये मेरे से अपने मन की बात कुछ करता हैं नहीं, तो मैं क्या करता हैं, ये करता हैं कि सद्गु महराज मेरे अपन बताओ, मैं कौन सा अपन बताओ, इतनी कष्ट साध्य साधना से गुजहरा है, तुम्हें क्या चाहिए? उस तिन अस्पष्ट बोल दिया, आप देखो और मैं क्यों न देखू? आप परंधाम का वर्ण करते हैं, जब आप परंधाम का वर्ण करते हैं, तो मेरी आँखों से आंसु बैते हैं, मुझे लगता है कि मुझे भी परंधाम देखना है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि मैं सत्कुमराज आपकी तरह ही परंधाम देखू, और परंधाम का वर्ण मैं भी करूँ, सत्कुमराज कहते हैं कि देखो, पीराज, यदि तुमको मेरे सुरुक की पहचान हो गई होती, तो तुम ऐसी बात अहीं करते हैं, यदि तुम मुझे पहचान लिया होते, तो पलक न पीछी फीड़े नय, तुम एक पल के लिए भी मेरे से अलग नहीं होता, और देल रात परिक्रम करता हैं, परिक्रम करने का मतलव अलग होने का प्रसिन ही जैसे परिक्रमा करने वाला, अपने अरादे से कभी अलग नहीं होता उसके इर्दि-इर्दे गुंता है तो कहते हैं कि तुम हमेशा मेरी परिक्रमा करता रहता और बल बैर के लिए कभी अलग नहीं होता ये तो बात हुकम की सोहोवे एक ही ठोर यदि तुम अभी जल्दी करना चाहते हो तो एक तरीका है कि मुझे इस दुनिया से अलग होना पड़ेगा मौहे उठाए तुम बैठो इसका अतरत यह नहीं कि गादी से उठा तो तो तुम्हें परंधाम दिख जाएगा उठाने का मतलब संसार से उठाना मुझे सरीर छोड़ना पड़ेगा क्योंकि मैंने तुमको बता दिया है कि धाम दनी तुमारे दन से लीला करने वाले है जब धाम दनी तुमारे अंदर विराजमान हो जाएगे तो तुम्हें भी परंधाम दिखने लगेगा तुम मेरे तरह ही परंधाम का वर्ड़न करने लगोगे अभी राजी मेरे तन में है तो यदि जल्दी है तो मुझे अपने सरीर को छोड़ना पड़ेगा और यदि तुम ऐसा करना चाहते हो जल्दी देखना चाहते हो तो और कोई चाला नहीं है कि मैं सरीर छोड़ू मुझे तुम्हे उट स्कुरू आप इसका आर्थ यह न समाझ लेजिए कि सद्कुर माराज और मिहराज जैसी बात सब के साथ ही है उस तन से अच्छातीत की लीला होनी थी इसलिए ये प्रतिबंद था छटे दिन की लीला में हर सुन्दर साथ को अधिकार है कि वो चित्वनी करके राज जी को प्रतिक्ष देख सकता है आपके और राज जी के बीच में कोई भी दूरी नहीं है हक नजीक से ये तो सुन्दर साथ को भटका दिया गया है कि वहाँ पैदल जाओ राज जी कहां बसते हैं? अश्रम में, मंदिर में वहाँ अमक अस्थान पर, अमक अस्थान पर परितम कहीं एक अस्थान पहर बसता नहीं है हर अस्थान केवल इसलिए होता है ताकि किसी वाणे वहाँ एकत्रित किया जा सके और वाणी का जान दिया जा सके यदि दिन राद आप वहाँ रहे भी आपके अंदर प्रेम नहीं है आपके अंदर विरा नहीं है तो राजी आपको मिलने वाले नहीं है जिस मंदिर या अस्रम में आप कहीं भी दर्सन करने जाते हैं क्या उटके पुजारियों को कुछ मिलता है यदि पुजारी भी राजी का त्यहान नहीं करें संसार की माया में आ सकते हो तो उनको मिराजी नही दिन रात वहां रगते कहां मिलेगा हग नजिक सेहरक से उप्रान की मुली से नज़ देख है जैसा बाहर होते हैं जो होई ऐसा अदिल तो अध्खिन भी उणियारा नहीं माहें रहें हिलमित मेरे कहने का आसा है ये नहीं है कि आस्रमों और मंदिरों का महत तो नहीं है खुले अगास के नीचे तो चर्चा बाणी होगी नहीं यहाँ छत है तभी तो हम लोग चर्चा बाणी कर रहे हैं इस दिश्टी से हर आस्रम और मंदिर का महत पहे है लेकिन वो जन जागरिती का केंदर है ये प्रबोतने के लिए है कि अक्षा तीत है वाणी है उसके जान को हमें आत्मसाथ करना होगा लेकिन प्रित्र को जब आना है तो अपने मन को सांध करना ही पड़ेगा बाहर के संसार को देखना बंद कर अपने हिर्दे मंदिर में प्रेम की दिष्टी लानी पड़ेगे और जब खोजेगे तो कहीं नहीं अपने हिर्दे मंदिर में मिल जागा इस जी तो सिंधी बाणी पुकार-पुकार कर कहती है हक नजीक सेहरक से आलो पटना त्वार खोली आँखे समझ की देखती ने देखी भरता हम देखते हैं भी नहीं देख पा रहे ये सिंधी बाणी बता रही है सागर के बाणी क्या काती है अरिस्त मारा मेरा दिल है इताय करू अराम उसमें तक कोई बाणी उतरी नहीं थे सद्कु महराज की चर्चा सुनते थे वीराज इसने उनके अंदर ये विराज की आग द्यदकी कि मुझे प्रितन चाहिए और विराज नहीं ब्रमान में बिना सुहागी नार परण नाम के ब्रमसेश्टी ही विराज किरा बना सकती है बड़े-बड़े रिशी मुनी हो गए योगी यती भी हो गए साधू संत्री बहुत है वो साधनाई कर सकते हैं तपस्या कर सकते हैं बिद्वता ग्रहन कर सकते हैं लेकिन विराज में तरपना किसी किसी के लिए संभा होता है और वो क्याप प्रमदाम की ब्रमात्मा ही कर सकती है परमास महराज स्री रामदन दाशजी ने अपने को तेरांगी अगनी में इतना जोक दिया था उनकी मिहालत बैसे ही हो गई थी, जैसे कभी राजकुमार सिधार्थ की हो गई थी अब आगे पर संग आईगा कि हफसे में मिह राज की हालत क्या हो जाती है उसमें भोजन की इच्छा ही नहीं रहती आप किसीने किशी सेवा में इनको लगा दीजिए ताकि इनका मन उसी में लग जाए अब सद्गुमाराज उनको गुजरात बेशते हैं गुजरात यानी अम्तावाद किसलिए कुछ धार्मे ग्रंथ पुरार संगिता, महिस्वर तंथ, सनद कुमार संगिता इन ग्रंथों की खोच के लिए ताकि इन ग्रंथों के मात्यम से अपनी साथ्षिया मिल सके और सुन्दर साथ की आत्म जाकरित हो सके मिराज जाते हैं, उब्रंथों कुलाकर सत्कुबराज को सौप देती है उसके पिस्चाथ एक और सिवास लगादी जाती है गमजी भाई के एक भाई है जिसका नाम है खिताभाई खिताभाई की पत्नी का नाम है हीरवाई जो सद्कुमराज की बहुत प्रेम से सिवा करती है। पचीज साल लोग गए होती हैं, उनको अरब गए हुए। अरब में जाकर बहुत देदिधन कमाया होता है। कोई उनका और है नहीं, अकेले खेता भाई ही रहती है। सबने विचार किया कि सुंदर सायत का अनौ तो बहुत हो गया। और जो गांगजी वाई के घर सुंदर सायत चर्चा सुनने आता है। उनके भोजन बगारे की बेश्ता पीक करने ही पड़ते हैं। परिगाम यह होता है कि सरा घर्च गांगजी भाई अपने पासे करते हैं। कोई विर्ला होता है जो सेवा के प्रती अक्रेगणे भूब का निभाता है। धन्तों अनुकों को पास होता है। लेकिन सेवा भावना किसी-किसी के अंदर आती है। गांग जी भाई ने ये नहीं देखा कि इतने सुन्दर साथ कि में वियस्ता केसे करूं। उनकी पत्नी राह में बात्यक बढ़ दी थी नाता तोड़ लिया। और सच्चे हिर्दे से सदकुमाराज, उनकी पत्नी, वियारी जी, जमना भाई और जितने सुन्दर साथ आते हैं सब की देख भाल करते हैं। नितान ये रास्ता निकाला गया। खेता भाई के पैस पैसा बहुत बढ़ा हुआ है। किसी काम में तो आ नहीं रहा है। यदि वो धन आ जाता है तो सुन्दर साथ की सेवा हो जाएगी। और इसके लिए राजी कादेश हुआ सदूर धनिशिदेव चंदिका के मिराज तुम अरम में जाओ और खेतावाई से मिलकर सारा धन लेकर के आओ ताकि उसका सुदुप्यों हो सके। अब सत्रह सौ तीन का समय है स्री मिराज भारूर का महीना है भारूर मेने में चल देते हैं अरग के लिए। 40 दिन में 9 महुशती है अरग। अरग में जाने के बाद खेतावाई का जो पता दिया होता है मिराज मिलते हैं। बिन अंकूरे क्या करें सुख लिख्या नहीं तारे मिले। बहुत पकार करूं की स्खातिर इतुव सुपन सरो बेहत मनच का होई का साथी 101 लवे हो सी टुप्टू। जो ब्रमात्मा होगी बेहत की स्रिष्टी होगी वही परणधाम के ज्यान को ग्रण करेगे। मीराज खाली समय में उनको चर्चा भी सुनाते हैं। लेकिन खेटा lin bugün माय जींव चरचा सुद्स कर देता है मिराज पको अभी उस वेख्थी से इतनी हजर रुपे Maker बश्यां कि रही तुम्हें लेंदिनिञारी करनी चरचा से पहले करो लेकिन वेठा है किसा मhã धव्यान कहँ घूंब रहा है पैसे में लेंदिन में सारी जिंदगी उस बेचारे ने उसी में गुजारी थी, कहां से बने लगे करते करते चार वर्स बीद जाते हैं, खेता भाई का देते अब हो जाता है और स्री मिराच, जितना धन रगता है, सब को लिखित में लिखते जाते हैं कि इनसे इतना दन लिया, इनसे इतना दन लिया। ये धन ऐसी चीज़ह है। डना ata धर्मन तता शुखं। धन से धर्मा होता है। लेकिन धन के लोब से अधर्मा होता है। इसलिये बेद ने कहा। तेन तक तेन भुन जिधाम, मा अंग्रधा क सस्वी ध्रम। जिए कि ये धन परमात्मा का है, मेरा नहीं है, मेरा उतना ही है जितना मेरे लिए अवसेक है, या तो परमात्मा का है, या इस राष्ट का है, या तीसरे नमबर पर मेरा है, मनों सोचता है कि ये धन मेरा है, यही से वो भूर में पड़ जाता है, मेरा मेरा करते करते उसकी उम बीच में दराष डलता है इस न्से छत मिलता है इस दंसे सिर के उपर चत मिलती है यहां तक तो ठीक है लेकिन यही सब कुछ हो जाए इसे के बीचे मनस पाफ करने लगता है धन के बीचे भाई भाई का कत्ल करवाने लगता पिता पुत्रि एक दुसरे का के दुस्मन हो जाते हैं यहीं से बात की नदी में मनस्गिनना शुरू कर देता है त्याक पुर्वक धन का भूब कीजिए पूर्शार्थ कीजिए लेकिन परमात्मा का धन मानकर संसार के कल्यान के लिए खर्च कीजिए इसी में सब का सुख होता है खेता भाई ने तो असक्ति वस कमाया था ब्रह्म जान भी सुने नहीं सका और दुनिया से खारी हाँ चला गया सरीर तो सब को छोड़ना होता है लेकिन विवेक वान वो होता है जो सरीर छोड़ने से पहले अपनी आत्मा के हिर्दे मंदिर में अपने प्रामिस्वर को बसा ले जो नहीं कर पाता वो निरर्थक ही उसका जीवन बीद जाता है खेता भाई के साथ ये हुँआ अब मिहराज ने ये सुचना पत्र के माते में से सदको महराज के बास बिजवा गी जब धनवसुले के कारी में मिहराज बाहर के हुए थे वहां का हाकिम सेख सल्लाह था उसने सुचा कि खेता भाई अकेले रहते थे उनका कोई वारिस तो है नहीं सारी संपती चप्त कर ली क्योंकि मुस्लिम देशों में ऐसा कानून होता है कि गैर इस्लामिक बेक्ति को यहां की संपती बाहर ले जाने का अधिकार नहीं है यदि उसका कोई बारिस नहीं है तो पर यह हुआ कि जब मिहराज आते हैं तो देखा कि इसने तो हाकिम ने कबजा कर रुखा है उन्होंने दोड़ धुब की कि भाई देखिये मैं खेता भाई का भाई हूँ और केता भाई के भाई गांग जी भाई ने मुझे बेजा था मैं इनका वारिस हूँ यह संपती मुझे मिलने चाहिए सेखसिल्ला ने सूचा कि हमारे देश से हिंदुस्तान पैसा जाए यह कभी हमें सुईकार नहीं उसने एक ताह, एक रास्ता निकाला कि यदे मिराज की हध्यां करती जाए तो रास्ता सफ हो जाएगा मिराज को पूछने वाला यहां कौन है और अन्तु 전ा opinions होती हैं मिराज को जो उन्के नजज्जिकी थे उनूने बताया कि आप यहांसे चले जाएगा वहां से जाकर दो माँ इस्लामिक जगत के जो खलीफा कहला थे इमाम जो बसरा में निवास करते थे वहां जाकर के चक्र लगाते फिरे अपनी फर्याद करते रहें लेकिन एक मुस्लिम देश में एक हिंदू की बात सुनने वाला कौन है आप धोती बहन कर जाएगे कौन आपको पूछेगा एक मुस्लिम देश में मिराज की फर्याद कोई सुनता नहीं है निराज सुकर एक दिन जा रहे है अब राजी का जोस एक आरब के रूप में उनके सामने प्रकट होता है कहता है कि मुसाफिर तो इतना चिंतित क्यों है मिराज अपनी सारी बात बताते हैं कहते हैं कि मेरे भाई का धन हाकिम ने हड़प लिया है और वो देना नहीं चाहता और कहता है कि मुसाफिर तो चिंता न कर जुमेक की नमाज बढ़ने के लिए बादसाह इधर से गुजरेगा ये देखो मैं पत्तर लिख देता हूँ तुम ये पत्तर उनको दे देना तुम डरना नहीं और जब बादसाह इधर से गुजरे तो उनका दामन पकड़ कर खीच देना जिन्ता नहीं करना तो में कुछ नहीं होगा मेरी बाद पर विश्वास करो पत्तर लेकर के दे देते हैं और मिराज जब उधर करते हैं वो अद्रिस हो जाते हैं जुमा यानि सुक्रवार का दिन है बादसाह आ रहा होता है अपने रक्षकों के साथ मेराज को वो बाद याद थी और वो आगे बढ़े अंतह प्रेणा ने मजबूर किया आगे बढ़े घबराये नहीं और दोड़ते उनका दावद जटक दिया आप जानते हैं कोई मंत्री राज्यपाल या प्रधान मंत्री राश्पती जब जाते हैं तो आगे बीचे चारों तरब कितनी सुरक्षा खड़ी वती है इतने सुरक्षा करवियों के बीच में चले जाकरके और बाद्चा का दामन कीचना सलल काले नहीं था सब ने तलवारी निकाल ले किसको भी अभी टुकड़े कर दे बाद्चा ने कहा कि रुको कहा कि बेटे डरू नहीं तुम अटनी बात को हो क्योंकि इस बेक्ति ने जो बात कही है इस बेक्ति ने यदि दामन मेरा खीचा है तो कुछ रहस्य है किसी की हिमत ही नहीं पड़ सकती मेरे पास आने की और इसने यदि दामन खीचा है तो बिना जाने इसको मारना हो जितना है मिराज ने कहा कि बादसा मैं दो मेने से आपके दर्बार की चक्र लगा रहा हूँ कोई भी दर्बारी मुझे आप से मिलने देना नहीं चाहता और मेरी फर्याद सुनी नहीं जा रही है बात्साह करता है तुम्हारी कैस्म समझ जाए का कि मेरी संपता सेक्सला ने चिप्त कर लिया और काता है कि उस पर तुम्हारा कोई अद्पकार नहीं है मेराच जो उन्होंने कहा था उसको सुनकर बात्साह करता है अच्छाकल आप सबेरे-सबेरे मेरे दर्वार में आये मैं इसका इंसाफ करूँगा क्योंकि मीराज ने कुछ ऐसे बच्छन कहा दिये थे जब कस खीचा था तूट गई थी तभी जो उसमें कहा था मीराजी ने कि बाद साथ जो मेरा कृते पे था अपने भाई का धन सुरक्षित करना वो जिम्मधारी में तुम्हारे उपर देता हूँ यदि तुमने इंसाफ नहीं किया तो क्यामत के दिन जब इंसाफ का दिन होगा क्योंकि उसके लिए कुरान में काफे कुछ कहा गया है कि तब कोई नहीं किसी के सर्द दुख सुक भुखते अपने अग्ड़ उसमें किसी की चालाकी नहीं चलेगी सबको अपने कर्मों का फल भूगना पड़ेगा बाद साखत है कि ये कुलाम तो दुड़लब है और तब उसने मिराज की बातों को गौर से सुना और वायदा किया कि कल तू आना मैं तुमरा निश्ची तुरुप से इंसाफ करूगा मिराज अपने निवास पर आ जाते हैं अगले दिन सबेरे बात साथ जैसे ही दर्बार में गया उसने अपने दर्बारियों से कहा कि कल जो भी वेक्ति मुझे से मिला था उसको बुला करके लाओ मिराज का नाम तो उसने पुछा नहीं था इसने कहा कि कल जिस मुसाफिर ने मेरा कस खिच दिया था और वो तूट गया था उसको लाना है सिपाहियों कभी और कैसा होता है कि कौन महभुरु से वग कि सबके साथ एक जैसा ही बै बिवार करते हैं कि मिराज के दोन मोग पकड़ लाते हैं पुझत थे एक कि किस मिराज रास्ते में जाते के अ नहीं वह पिक्तिम हो। दोनों को पगड़ करके लाते हैं। दर्वार में पहुचने के बाद बादसा करता है कि मुसाफिर आप ये बताओं आपकी समस्या क्या है। किसने आपका धर लिया है। मेराज सोचते हैं कि यदि मैं इसको पुना बताओं उस बैचारी को तो सजा हो जाएगी। करते हैं कि नहीं बादसा मेरा काम तो हो जाएगा। बजसा पुछता है कि आपने क्या मेरे अधिकारियों से कहा नहीं बजसा मेराज करते हैं कि बजसा मैंने सोचा कि मैं सीधे बजसा से क्यों नहीं कहा दूँ अब बजसा ताण गया कि ये मेरे अधिकारियों को सजा नहीं दिल्वाना चाहते हैं निश्चित रुप से हिंदु क्योंकि कल कह रहा था कि दो महीने में बढ़क चुका हूं मेरी बात किसी ने सुनी नहीं और आज ये कह रहा है कि मुझे कोई अपती नहीं मैं तो सीधे आपसे ही बात कर लेना चाहता था इसने आपका दावाद चटक दिया था मिराज सारी बात बताते हैं सुनने के बाद बातसा ने अपनी कलम से हस्ताक्षर कर दिया और साथ में दो सैनिक भी भेज दिया कि जाओ गोदाम पर इनका सारा अधिकार करा देना और सेक्सला को लिखती है कि सेक्सला यदि तुमने मिराज को उनका धन वापस नहीं किया तो तुमें सक्त से सक्त सजादी जाएगी निति की सिक्छा है कि सर्व से कभी भी छेड़ खानी नहीं करने जाहे या तो सर्व कुमाड़ा लिए या नहीं तो छेड़ खानी नहीं किजिए काटी का आवस से सेक्स अलाद ने सोचा कि बातसाज से सिपारिस करके मिहराज धन लेने के कैसे में चावी तो दे दूगा, लेकिन संपती इनके पास नहीं जाने दूगा मीराज अभी संपती निकाल नहीं पाए थे, रात को उसने अपने आदमी भेज कर अग लगवा दी सारा कोदाम चल गए इधर सद्कु महराज ने बियारी जी को भेजा था और गंग जी भाई के बेटे स्याम जी को भेजा था दोनों कैसे थे, एक तो करेला, दूसरे नीम चला है दोनों का सुभाव एक जैसा और दोनों ही मिहराज से देश रखते थे बियारी जी को उनके मित्रों निकार रखाता है कि देखो बियारी जी सद्कु महराज तुम्हे कम प्यार करते हैं, मिहराज को ज़्यादा चाहते है और यदि ऐसा ही रहा तो गादी तो तुमारे हाद से गई यही गादी सारी समस्याओं की जड़े अध्याद में गादी के लिए कोई अस्थान नहीं अध्याद में सत्य का अस्थान होता है सत्य कहीं से भी प्राप्त हो, वो स्रेस्कर होता है लेकिन गादी विशेश, अस्थान विशेश, बेक्ती विशेश के पीछे चलता हुआ समाज कभी बनम सत्य को प्रात नहीं कर सकता यदि सत्य को पीछे किया जाता है बेक्ति को अस्थान को या गादी में से इसको आगे किया जाता है तो समाज का बटकना निश्यतरुप से है बिहारी जी को सब कुछ और स्याम जी को स्री मिहराज अपना दिखाते हैं बही खा था कि देखो बही इतना इतना पैसा हमने वसुल किया है ये धन है आप ले जाओ और आप देखी रहे हो कि गुदान को जला दिया गया है इसमें मेरा कोई भी दोस्त नहीं सारा पैसा वाग उनको दे देते हैं और मिराज कहते हैं कि अभी कुछ धर बाकी रह गया है वो सारा मैं पकत्रित कर लूँगा और पूना आकर सद्कु महराज के चर्णों में अपना सब कुछ सौंप दोगा चार साल तक रह चुके होते हैं मिराज चार साल तक धन इकठा करते रहे हैं उनके मन में भावना है कि सद्कु महराज के आदेश को मैं पून करू चिल-चिलादी धूप में बढ़कते हैं अरब देश का तापकरम क्या होता है गर्वी में पचास सेंटेग्रेट तक पहुन जाता है चालीस सेंटेग्रेट तक हो जाता है तो दिल्ले के सुन्दर साथ तो बिना ऐसी के रही नहीं सकते अब वो मिहराज है छिल चलाते धोप में पचास से निगरे तापकरम में घूम रहे हैं किसके लिए सद्कुमाराज के अदेश को पूर्ण करने के लिए लेकिन जिसके मन में कुफर हो भूरी नियत हो bent मों कभी मिटने सकती भ्यारी जी और स्याब जी ने सोचा कि महीराज ने इतनी सेवा एकत्रित की है ये तो सद्कुमाराज का और प्रिय बग जा गाएगा इसनिये सद्कुमाराज से जाकर कि उल्टी सिकायत करनी है कि मीराज ने तो सारा धन हड़ब लिया दोनों आकर गंग जी भाई से और सद्गु माराज से पुल्टी सीधी बाते करते हैं कि सद्गु माराज मीराज तो चोर है उसने धन काफी हडब लिया है और देखिए थोड़ा से धन दे दिया है सद्गु माराज ने तो उन्हें फटकार दिया कि तुम लग जूटे हो जैसे तुम हो वैसे ही मेराज को सुचते हैं चंद्रबा में तो धंपे लग सकती है लेकि मेराज के उज्वल जरित्र में धबानी ले सकता है मैं तुम दोनों की बात ने सुनूगा गांग जी भाई न सद्गु माराज ने भी फटकार दिया अब उन्होंने सोचा है कि सद्गु माराज के मूल लगी कौन है बालबाय वेद में लिखा है नारियाम असास्यम मना है नारी का मन प्रसासन की छंता नहीं रगता नारी को प्रधान मंत्री बना देचिए न्याय ध्रीस बना लेकिन राजा नहीं बनाना चाहिए वेद का इसा कायना है क्यों चंचलता कोमलता तिक्छनता ये तीन दोस होते हैं जिस बेक्ती में जहां पूरुस ही क्यों नहीं हो पूरुस में यदि इस्तिरियों का ये तीन दोस है पूरुस का सभाव यदि चंचल है तिक्छन है और क कोमल है तो कभी उप्रसासन नहीं कर सकता विदेशी सत्रु ने हमला कर दिया अब पहले दर्शत के वारे राजा के प्राण सुख जाए तो क्या अभुदेश की रक्षा करेगा इसलिए राजा में धैरी का गुण होना चाहिए सालिंदा का दोस्त गुण होना चाहिए संकट से उपरने के लिए संघर्ष का गुण होना चाहिए वहीं बेक्ति राजा बच सकता है जिसका दिल इतना कोमल है कि हर चीज में खवरा चाहिए बोलने को कुछ बोल दे कुछ तो ये इस्त्रेंड दोसों से लिक्त भी बेक्तिवीर उच चस्तर का राजा नहीं बच सकता आप सोचेंगे कि दुरगावती भी तो राजी संचालन की लक्षिमी भाई भी राजी संचालन की इंदर घादी ने भी राजी संचालन किया लेकिन इन में इस्त्रियों का ये गोड नहीं था उनका हिर्दे मजबूत था जावरानी लक्षिमी भाई का विबा हुआ था वि रानी लक्षिवी भाई कहने के लिए इस्त्री थी उनका हुर्दय पुर्शों की तरह था दुर्गालते का हुर्दय पुर्शों की तरह था इस दिये जब तक योग गुण रहो उसको अधिकार नहीं मिलना चाहिए बाल भाई मुह लगी तो है लेकिन मन चिंचल है बाल दे दिया है और खुद पैसा डगार गया है अब मिराज को उधर से आना है बाल भाई क्या करती है सद्गु महराज को भी नहीं बताती है सीधे राजा के पास चले जाती है यह चंचलता के लक्षण चंचल बेक्ति भीना सोचे तदकाल निड़ने ले लेता है उसका परिणम बेंग करोता है एक संस्कृत में कहाँ दाती है एक परिवार था उनके घैर उस मां को जिस दिन बालक का जन्म हुआ था उन्होंने परिवायर में नेवली को पालन का था, उसने भी एक नेवले को चन्म दिया था दो मों का पालन प्रस्वा हो रहा था एक दिन वो मां पानी भन्ने के लिए बाहर गई हुई थी अचानक एक काला नाग निकला और उस बच्चे को डश नहीं चाहता था वो नेवले के बच्चे ने उस नाग से युद किया और नाग को टुक्ड़ कर दिया वो नेवले का बच्चा भी इस तरी को अपनी मा की तरह मांता था उसकी गोद में खेला करता था वो अपनी बहादूरी दिखाने के लिए घर से बाहर आया कि मैं मां को दिखाऊं कि देखो मैंने नाग को काट दिया है वो महिला सोचती है कि लगता है इसने मेरे बेटे को ही काट दिया है इसलिए मुन खुन इसके दिख रहा है उसने पानी से भणा हुआ गड़ा उसके उपर बटख दिया नेवले को बच्चा तो मर जाता है जब घारा करके देखती है तो काले नाग को कटे वे देख करके छाधे पिटने लगती है मैंने बिना सोचे समझे जल्ती में अपने प्यारे नेवले को माण डाला यदि नहीं होता तो मेरे बच्ची कोई नाग कट लिया होता इह चंचनता कर्लेट जनल बालबााई में ही दोस पिंए विवेक के सोचे समझे कारी करना अब बालबाई राजाय से सिकायत करते हैं, मीराज सारा धन उगाई करके लाते हैं जयसे समंदर के किनारी उतरते हैं सालिक राजा के ईख्रवधार कर लेते हैं उनको कर रगार में ड सभव20 करला कुर में पूछा जाता है कि दंट ऊन्हें कांग घआ कई कांग जी आना में मेरे इसके दो हुड़़े कपड़े हैं वहीं मेरे हैं फेनल सतकोड महाराज का हैं ये गांग जी भाई का है मेरा एक भी पाई नहीं है राजा कर्ण्याय होता है कि जो जप्त किया जाता है वो थोड़े किसी के पास जाएगा इसको खाजाने में डाल दो पानी का पैसा पानी में ही चला जाता है खेता भाई के मन में धार्विक पाउनत ही नहीं जितना पूरी का धन था वो सिवा में लगा जो बिहारी जी के मात्यम से भिछवा दिया था से जो मीराज लाये थे बाद में उराजा के खजाने में चला गया अब बालबाई सोचती है कि इस तरह से तो मैं सद्गु महराज के दिष्टी में गिर जाओंगी जब मनुस एक पाप कर देता है तो उसको छिपाने में नजने कितने पाप कर देता है सोचा कि सब के दिष्टी में गिर जाने से अच्छा है कि मीराज को फिर दोसी बना दे बागे बागे सद्गु महराज के पास जाती है करती है कि सद्गु महराज महिराज पक्का चौर है यदि आपने महिराज का प्रणाम स्विकार किया तो उझे आप इस दुनिया में देखोगे नहीं मैं आत्मक्तिया करूँ नहीं यहां स्रिधेरचन जी को हारना पड़ता है न्यायकर सिंहासन के उपर निर्वय करता है कि कोई भी समाज कोई भी परिवार या कोई भी राष्ट सुरक्षित रहे यदि न्यायकर सिंहासन दागदार हो गया तो वो समाज वो परिवार या वो राष्ट कभी भी सुरक्षित न उनके उपर कोई दोस्त नहीं लेकिन ये सोचा है कि महराज तो मेरा अपना है यदि ये भाल बाई आत्मात्या कर लगती है तो सारे साहर में ये बात फाइल जाएगी कि देखो एक महिला ने आत्मात्या कर लिए अब उन्होंने मजबूरी मैं सोचा कि अच्छा चलो देखते हैं मेराज रूठेंगे मैं मना लूगा लेकि आत्मात्या वाला कांट नहीं होना चाहिए मेराज आते हैं सद्गु महराज के चलों में बढ़ाम करते हैं और सद्गु महराज मेराज को देखते ही चादर ओड़ लेते हैं तमें बढ़दा कीदा बच्छी अपना मुक ढख लेते हैं जागर से बढ़ाम सुखर नहीं करते हैं मिहराज को बहुत बिढ़ा होती है 1703 में गए होते हैं 1708 का समय है पांच वर्सों की जुदाइगी है आजकल तो फोन पर हम प्रदिन बात कर सकते हैं उस जमाने में तो बात करना सम्हों ही नहीं था पांच वर्सों तक स्री मिहराज सतकुल महराज के अदेश से अरग में दर्दर रिखते रहें और ओ आयें तो उल्टे चोर की बदनामी कारगार में भी जाना पड़ें और जिसके अदेश पर उस सेवा करने निकले थे जिनको माना था कि ये हमारे धाम दनी है इनके अंदर सक अच्छात मेरे राजजी बैठकर लिला कर रहे हैं वो तन ये पढ़ाम बीच से उकार न करें तो उस दिल पर क्या गुजरेगे मेरा बैठित हो जाते हैं आउस्वों कैसा लाग उनके नित्रों से प्रकट तो होता है लेकिन मन की बिढ़ा किस से कहें मन में एक टीस उड़ सुभाविक है यदि किसी इस्त्री को बाहर के लोग गलत कहें तो उसा लेगी लेकिन उसका अपना पती ही यदि गलत समझने लगे तो वो असल हो जाता है मीराज को यह कृष्ट है कि बालबाई ने मुझे चोर कहा बिहारी जी ने चोर कहा मुझे कोई आपती नहीं लेकिन सद्गु महराज को भी मेरे उपर विश्वास करना चाहिए उन्होंने सोच लिया कि जड़े सद्गु महराज आपको मेरे उपर विश्वास नहीं है तो जब तक आप नहीं बुलाओगे मैं भी नहीं आओगा यह प्रेम का हट होता है इसको कहते है मां जब मैं आप बुला रहते हैं लेकिन हिर्दय में जो प्रेम का अंकूर होता है वो कभी समाप्त नहीं होता निति की सिक्षा है दो मित्रों के बीच पत्पत्नी के बीच और गुरुसिस के बीच में कभी भी तीसरी को दखलंदाजी नहीं देनी चाहिए क्योंकि यह रिष्टे ऐसे होते हैं जो कभी तूट नहीं सकते हैं कभी ने कभी एक वस्य होंगे मिराज के अंदर जो सद्कु महराज के लिए सभर पड़ है जो प्रेम है वो कभी कम तो हो नहीं सकता समाप तो हो नहीं सकता घर बैठे ही विरा करते हैं एक पूरी माय अम बैठा दनी इसी एक पूरी में मैं भी मेरी भी तो इच्छा है कि मैं आपके पास आऊ मिराज सुछते है कि सब सुन्दर साथ सद्गु मराज के पास गए होगे मैं इंद्रवति की आत्मा यहां तरप रही हूँ यदि सद्गु मराज मुझे बुलाएं तो मैं भी अगर बुलाल खेलू सबके साथ अनुद में मंगने रहूं जो मिराज सद्गु मराज के विना रह नहीं सकते थे अब वो मजबूर हैं एक ही पूरी में रह रहे हैं जा नहीं सकते यह सारा विराब उत्तरा है सट्ट्टी घट्टी के अंदर और उन्होंने संकेत किया है बिहारी जी और बालवाई को संकेत करके बांडित किया है दामदनी ने सुन्दर साथ के वास्ते ही सिखापन दिया है उधाव कहा गया है बालवाई को अक्रूर और यदुराई कहा गया है बिहारी जी को और उद्व के नाम से संकेत करकरके उन्होंने समझाया है इस प्रकड में ब्रज लीला का दिश्टां दिया गया है जैसे गोपिया स्रिक्र्ष को चाहती है दो स्रिक्र्ष ने हैं एक स्रिक्र्ष मत्वुरा वाला है और एक स्रिक्र्ष ओ है ब्रज वाला जिसने साथ दिर गोकुल में और चार दिर मथुरा में निला की होती है बालबाई भूंका निभार ये उद्धाव की जैसे उद्धाव ने संदेश साब उद्धाव को संदेश वहाँ बना करके भेज़ा था कृष्णे की जाकर के उनको सिख्यापन देओ उसी तरह से बालबाई की भूंका कई जगह कारी करेगी सत्कुल माराज के देट्याग के पेस्चाथ बिहारी जी माराज को गादी पर बैठाने में बालबाई की मातिमूर भूंका रहेगी और बालबाई कि गादी पर बैठाने मात से बिहारी जी को अक्षरातीत सिद करना जाती है इसलिए उस प्रकड़ खटुति के प्रकड़ में द्रावती जी करती है रे उधावडा तारी मत लई जारे तूसा थे रे उधाव, हे बालबाई यदि तू गादी पर बैठाने मानना जाती है तू ये मनता मुझे सुखार नहीं अमारा धनी अमपा से गोप्यों ने उधाव से क्या खाता रे उधाव, तू हमें योग क्या सिखाने आया है जो तू योग बताता है, हमारा मन तो हमारे पास है नहीं एक होता उसो गयोस क्रिश संको अवरादे जो हमारा मन तो करनिया के साथ चला गया इसनी हम ध्यान कर नहीं सकती और जिस क्रिश का तू, जिस परमात्मा का तू योग बता रहा है न वो हमारे दिल में बसता है, यानि इंद्रावती का क्थन क्या है, कि राची मेरी अंदर है, ये नित मोबिन कोड़े ना मुल लियो, आगे ये प्रसंग आएगा, और जो पहले प्रकार का जो पीरा किया है, उसमें सद्गुर महाराज को सीधे सम्मोदित करके कहा है, इड़ी रिते, कीम्मिशारीये, अर्दावं, तमारी प्राणना, छे रित्मिया होते हैं, सरक, ग्रिश्म, वर्षा, हेमन्थ, सिसीर और बसंत, हर रित्म का अलग-Iलग रस होता है, विरहणी आत्मा अपने प्रियत्म को प्रकार जई होती है, हर रित्म में इंद्रावती जी जी के आतम सद्गुर्ध देवचन जी के अंदर विराजमान धामदनी को लक्ष करके विरा करती हैं एक दिन कि स्यामज जी की पत्ने कट बचन बोलती है निती के सिच्छा है तलवारों के खाउ तो भर जाते हैं सब्दों के तीखे खाउ कभी नहीं बरा करते हैं एक दरौपति के काट बचन ने माभारत करया था इसफिता ने कहा था लक्षमर को कि लक्षमर तुम इस लिए नहीं जाना चांते क्योंकि जब मारिच को बार लगा है मारीच के उपर कोई अपत्ति नहीं आ सकती, ये राक्षों की माया हो सकती है। शीता को क्रोध आ गया, सीता कहले कि लक्षमर्ड तुम इस दिये नहीं जाना चाहते हो कि राम मर जाएं तुम मुझे पत्नी बना लो। सीता की इस मर्वेदी बात को सुनकर लक्षमर्ड ने सीर जुगा करके महां से जाना ही उचित समझा, क्योंकि सीता को उन्होंने हमेसा मात पिर्देश्ट देखा था, चरनों से कभी नजर हटा कर सीता की मुख की और कभी देखा है नहीं था। ऐसे बेक्ते को कट बचन कहा करके सीता ने जो अपराद किया उसका परिणाम यहा कि रमायर का युद्वा और लाखो बेक्ते मारे दरपने ने जो कट बचन कहा उसका परिणाम यहा कि लगभग 47 लाख लोग मारे गए थे, 18 अक छोड़ी सेना की गर्णा की जाए तो 47 इस तिये राजा के लिए प्रमक बेक्ते के लिए उत्तरदाईत होता है कुसमे सानिंता हो, गंभिरता हो, धहरी हो, वानी परशन्यों यह दि चंचल मन वाला बेक्ते अधिकार ज्यादा ले लेता है कुछ का कुछ बोलतेगा और बालबाय के इस कट बचन ने सब कुछ किय अब यह गणना मीराज के साथ होती है, भावी ने यानि शामाजी की पत्नी ने कट बचन कहें कि मीराज जिस सद्गुर्ग के नाम पर तुने अपने भाई के उपर हाथ उठाने के कोशिस की थी, यदि आज तुम्हारा भाई नहीं होता, तो तुम्हारे सद्गुर्ग ने और तो तुम्हें दो साल से खुचा नहीं, तुम कहां रूटी खाते? यह क्या है? ताने यह शाम नहीं होते? बाणी का सन्यम बहुत बड़ा सन्यम है, आपका हच्रान का प्रभाव बाद में पढ़ता है, बाणी का प्रभाव पहले पढ़ता है, आप के कट बचन किसके हि अपने हिर्दय के भावों को मदूर सब्दों में बेक्त करना चाहिए तुलसी मीठे बचंते सुक उपजद जहोर बसी करणय मंत्रें तच्दे बच्चन कठोर लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि बनावटी बेहर किया कि जो हिर्दय लेकिन किसी को इतना तीखा नर्वलिये कि वह आपके बाणों वाणी के कट बाणों से बीद जाये क्योंकि कि आपके कट सब्दों की मार को जीवन में कभी बुझ नहीं सकता है एक गटना सची है एक महत्मा बालक सवेरे सवेरे भज़त गाना था उन लेक मैंने पड़ा उस लेका के उपर आप बीती गटना है प्राता काल का समय था उस बालक महत्मा ने कहा कि हम महत्मा लोग हर द्वार जा रहे हैं कोई बेक्ति दानी हो तो हमें कंबल की सेवा कर दे उन्होंने दर्वाजा खुला देखा कि एक लड़का सा महत्मा है सवेरे सवेरे भज़त गा रहा है उन्होंने उसको बलाया कसकर चांटा मार दिया कि तुम्हें समेरे सबेर नीप तोड़नी की क्या जुबरत थे उसके चेहरे पर कोई विकार नहीं आया सांध भाव से कहा कि बाबा हमने तो भज़न गया था आपको अपति हैं तो हम चले जाते हैं क्रोध नहीं आया सांधी से उतर दिया लेखक लिखता है कि मेरे चांटे को तो उस बालक महात्मा ने सायन कर लिया लेकिन जिस सालिंता और प्रेम भरे सब्दों में उसने मुझे उतर दिया उसकी मार को मैं आज तक नहीं बुला आखिर मनुस यदि अपरायत करता है तो सोचता तो है कि मैं इतना गिरा हुआ हूँ कि जो परमात्मा का भचन कर रहा है उसको मैंने चांटा मार दिया और वो बालक होते हैं अभी महात्मा कितना महान है कि उसके चेहरे पर क्रोध नहीं आया और सालिन्मा में उतर दे रहा है याद रखिए कोई भी व्यक्तिक कट बचनों से धन से दबंगेई से महान नहीं होता है जो जितना ही महान होता है उतना ही बिनम्र होता है बिनम्रता, सिष्टा, सालिन्ता ये महानता का पर जाय 거야 अब मेराज ने सूचा देखत ही हरसे नहीं नहीं सने तुलसी वाखन न चाहिए कंचन बरसे में यदि मेरी भावी को ये मैं बोच लगता हूं और ये सच है कि बहने ऐसा ताना मारने में पुर्षों से ज़्यादा आगे पुर्ष तो एक बार जो कहना होगा कहतेगा लेकिन तीखे बचन चाहे स्यामवल जी की पत्नी ने बोला हो चाहे द्रवपती ने बोला हो चाहे सीतान ने बोला हो ये क्यों चंचंता के करण होता है इस्तरी वापुर्ष के अंदर एक ही जी होता है लेकिन लक्षन के उपर है ब्रह्मग्यानी बनने का अधिकार दोनों को है पुर्स भी ब्रह्मग्यानी हो सकता है इस्त्री भी ब्रह्मग्यानी हो सकती है अध्यात में सब के लिए समान रास्ता है लेकिन होता क्या है बहनों के इर्दिगर्द एक छोड़ा सा परिवार होता ह पती, बच्चे, घर, द्वार, इनके बंदलों को तोड़ पाना उनके लिए कठिन होता है, पूर्सों के लिए बाहर कच्छेतर होता है, इस दिये जब कभी पती, परिवार और बच्चे और घर द्वार संपती में जरा से बेधान होता है, तो इस तरी दिल मिला उठती है, य यही पूरा द्रवपदी के मुक्से निकलती है, कि अंधों के बच्चे अंधे ही होते हैं, और स्यामाल जी की पतनी भी यही बात कहती है, कि यदि भाई नहीं होता, तो तुम कहां से रोटी काते है, पूरुस चुकि बाहर का देखता है, इस दियो कुछ धहर रखता है, मै बच्चों में और पती में अभधन संक्रक करने में उल्जा होता है, या सरीर की सजावड में उल्जा होता है, बाला का मन बिलकुल निश्चल, पवित्र होता है, लेकिन उसका मन चिंचल होता है, प्रकिर्तिने सब में कोई न कोई कमी बना रखी, पूरुसों में कुछ कमी कुछ कमिया बैंदों के नतरों को रूंदक्डे ऑद हैं अध्यात्मीं दकर पर चलने वालों इन सारी कम्युंगों को दूर करना वता है जो इन कम्यों को दूर कर लेता है चाहे को भा सपना का दर्वाजा उस की प्रहrade्टिचरा करना हो त्सकी परतिछा कर रहा होता है कलाजी एक छोटी सी रियासत के राजा हैं अच्छी बेस्ता करते हैं दो साल वहां रहते हैं चार साल बीद जाते हैं अब समय है बिक्रम सत्रह सो बारा का समय आ जाता है अब देवचन जी के धाउं गमन का समय आ पहुंचा है देवचन जी कभी भी सांत नहीं रहा हैं और आव्क का पर्दैा करके राम कभी भी चैन किनेत नहीं सोबus पह हैं राजी की मरिय risky yoga के लिए bySilica 혼ुचा कि उसी तरह से बालबाई के दवाव में सद्कुर्ध धनिशिते चंजी ने परणाम सुकार नहीं किया, लेकिन सद्कुर्ध महाराढ जानते हैं कि मिराज बिल्कुल निटले तो है, अब बालबाई को कहते हैं कि बालबाई, जाकर के मिराज को बुला लओ, बालबाय को मालूँ है कि मिराज कला जी के पास है आकर करती है कि मिराज तुम चलो वहाँ अवस्यक है मिराज करते है कि बालबाय जी अभी कुछ बैस्ता है मैं देखूँगा उसके पेस्चाद बिहारी जी को कहते है कि बिहारी जी जाकर के मिहराज को बुला लाओ बिहारी जी सोचते है कि यदि मिहराज आ गए है तो गद्धी इनको मिल जाएगी पिता स्री अस्वच्त है, सरीर छूटने के कगार पर है लेकिन पुत्रश्री को क्या दिख रहा है गद्धी ये गद्धी है जिसके लिए बहर बढ़ता है गुर्वारियों में बहर होता है कि कब गुरु महाराज मरें और गद्धी हमें मिलें कोई किसी को जहर देता है कोई किसी को कुछ करता है कई चगे मैंने सुना है कभीर पंत म उनमें पहले से लड़ाई मनोमानिल सुरू हो जाता है कि गद्धी के उतराधिकारे कौन होगा जैसे एक राजा की शरीर छोड़ने के बाद राज सिंहासन के लिए लड़ाईयां होती है उसी तरह से धारमीक छेत्र में भी गद्धी के लिए लड़ाईयां सुरू हो गई अध्यात्म के चित्र में गादी का कोई विभत्त नहीं है अध्यात्म का सिंहासन तो जान, भैराग, विवे, सील, संतोस, तप और साधना से सजदा है रूई की गादी हो, टश्टियों का बर्चस्ट हो, अच्छे वहान हो, अच्छा धन हो ये कौन सा सिंहासन है, ये तो माया का सिंहासन है यदि यही सब कुछ है तो घर द्वार छोड़ करके माराज बनने के क्या हो सकता है और उसके लिए लड़ाई हैं कि मैं इस गादी पर बैठ जाओ, उस गादी पर बैठ कर बेक्ति फद्वे जारी करता है कि ऐसा होना चाहिए और समाज उसके पीछे चल पड़ता है इससे बड़ा दुरभा कि और क्या होगा कहीं किसी गरंत में नहीं लिखा है कि अध्यात्मिक छेत्र में गादे की परंपरा होने चाहिए यह तो राजाओं के लिए है जैसे किसी राजा के साथ मंत्रियों के एक समीति होती है वैसे आजकल धार्मिक छेत्र में भी गादी के साथ त्रष्टियों के एक समीति बनाई गई होती है त्रष्टि जिसको गादी पती बनाते हैं गादी पती मजबूर होते हैं अब प्यारी जी महराज आते हैं मीराज के पास, मीराज जी पुछते हैं कि प्यारी जी महराज पिताईए क्या सत्कु महराज ने मुझे याद किया, कहते हैं कि मीराज तुम नाव भी नलो, सत्कु महराज तुम्हारी सकल के देखना नहीं चाते, पूशते हैं क्या सुंदर साग मुझे याद करते हैं याद क्या करना सब लोग करते हैं कि मेराज ने सारधण हाड़ लिया अच्छा ही एकरो पिता जी का स्वास्त खराब है उन ने अंबर कस्तोरी मंगा है मेराज करते हैं मुझे मंसे कि चार सान हो गए यहाँ पर पांच सानों के पहले अरव में नौ सानों से मेरा प्रणाम स्विकार नहीं हुआ क्या मैं ही इतना गिरा हुआ हूँ कि सद्कु महराज मुझे स्विकार नहीं कर सकते अंबर किस्तुरी मंगा करके दे देते हैं उधर सद्कु महराज ब्यथित हैं कहते हैं कोई तो है जो उसमेराज को बुला कर लाए जो सिंद्ध की भासा में भजन बना करके मुझे सुनाया करते थे उसकी पक्तिया सुनिये उसका भाव क्या है कि है सत्गुरु महराज यदि मेरे एक धड़ ने करोड धड़ हो जाए इसके गर्दर के नीचे के भाग को धड़ करते हैं एक एक धड़ में करोड करोड सीर हो एक एक सीर में करोड करोड मुख हो और एक एक मुख में करोड करोड जिव्याय हो तो भी सत्गु महराज आपने माया से बाहर करके हमें जो अपने चरड़ों में लिया है उसका रिर्ण हम कभी भी पूरा नहीं कर सकते क्या उस मेराज को कोई भी भूला करके लाने वाला सुन्दर साथ नहीं है उच्पाई सुनिये इत्रा मिंडी तो ही जाओ कह रहे हैं कि है सद्गुमाराज इतना परभी ताचे गुण गिना यादि आपके गुणों को मैं गिना सुरू करो तो आपके गुणों का मैं बढ़न नहीं कर सकता कि किस तरह से आपने हमें अपने चाड़ों में लिया है कभीर जी की बाड़ी में कहा है सिर्दिया इस सद्गुर मिले तो भी सोधा सस्ता जाओ लेकिन ये गादी इतनी बुरी बलाया है कि गुरू के पांस सिस्यों एक को गादी मिलके चार कुणों मिले तो चारों ही मनमस सोचते हैं कि सद्गुमाराज मुझे नहीं चाहते हैं और वो गादी ट्रस्ट के अधिन होनी चाहिए आधर में यте यह नट है लेकिन कुछ लोग अपने कटपुतली में को ऊस रूई की गादी पर वेठा दे और चयंए कि यह प्यक्ति जो कहेंगा सब को मारना पड़ेगा यह तो कहीं किसी धर्मसाष्ट में नहीं लिखा है न मुनस्मृत में लिखा है न बाणी में लिखा है और जैसे जैसे समय बिता गया पौराणे की जुग में यह परंपरा चल पड़े मत्यकाल सही है लगवाग तेड़ मियारी जी को भेजते हैं मियारे जी पुना आकर कहते हैं कि मियराज सद्गु मराज तुम्है याद तो नहीं करते उनका सिरदर्द हो रहा है क्या कोई महीराज को पोला कर लायाँ आप भालवाई को रहा नहीं जाता है कि मेराज सारी अप्रादों की मेरा शाद्हारी जन्नि मैं हूं। मैं तुम्हारी साथ बुरा ब्यवार किया यह सच्छ है। मैंने जूठा आरोफ राजा से चुगलE करके किया लगाया तुम्हारे विवार। सद्कु महराज को तुम्हारा पडाम सिकार करने के लिए मैंने मजबूर किया। इसलिए मैं तुमसे बार बार चमा मांगती हूं लेकिन सद्गु महराज तुम्हारे न पहुंचने से बार बार दुखी हो रहे हैं क्या तुम अंत्री समय में चल नहीं सकते इस बात को सुनकर मेराज बहुत बेथित होते हैं कि खट्विती में यह सब्द इस प्रकार से ब्यक्त किये गए हैं अक्रूर ते इंडू चड़ाब्यों अक्रूर सिक्र्ष को बुलाकर के घुपियों की बीच से ले जाते हैं मत्वुरा घुपियों को बहुत कष्ट होता है अजय और उद्धा अगर के सुक्र्ष का संधेश गोपियों को देते हैं कि कि तुम सिक्रष के पीछे क्यों पागल हुए जा रही हो्घाए ह। परमात्मा का ध्यान करो, योग साधना से उप्राप्त होगा, स्रिक्रिट्स के पीछे इतने पागलना बने हो, कि सभेरे से लेकर सामते कुछ खाती पीती नहीं हो, और रास्ते में वैट वैट करूं की बाट देखती रही हो, गोपियों को दोनों बात चुबी, लेकिन उधाव की बात ज्यादा चुबी, क्योंकि अक्रूर ले गए थे, तो इक्रिट्स जी ने ये कहा था, कि मैं चार दिन के बाद तुम्हारे पास आ जाओंगा, लेकिन उधाव तो कह रहा है, कि तुम बिल्कुल ही भूल जाओ, मिराज को पिल्डा ये है, कि बिहारी जी महराज तो ये कह रहे थे, कि सद्कु महराज तो तुम्हारा नाम भी नहीं लेते, तुम्हारी सगल भी देखना नहीं चाहते, तो मुझे कोई पिल्डा नहीं है, लेकिन मेरे कारण सत्गु माराज तुखी हो रहे है कि मैं मिलना चाहता हूँ और मेराज मेरे पास आना नहीं चाहते इस प्रिथा से मेराज को ज्यादा पिड़्या हुई कि इसमें तो उनेगार मैं हूँ कि सद्कुमाराद मेरे लिए बिल्ख है और मैं इन से मिलने के लिए न जाओं। इंद्रावति की आद्मा इसी पीड़ा को बेक्त कर रही है खटती के अंदर कि अक्रूर से ज़्यादा गश्ट उधाव के सब्दों ने दिया था। यानि बिहारी जी महराज वहरी भावना रखते हैं वहर भावन रखते हैं लेकिन बिहारी जी के सब्दों से ज्यादा पीड़ा बालवाई की सब्दों से पोचती है मिराज को अब श्री मिराज कहते हैं बालवाई से कि बालवाई जी थोड़ा सा काम बाकी है अब मैं इसको को निप्ता करके सद्गु माराज के चाड़ों में अगर नहीं सभाला चाहेगां क्योंकि सद्गु माराज पुकार रहे हैं मोचे ऐसे जाना है कला जी करते हैं कि देखो आप अपने जैसा बेकती जिसको उचित समझते हो उसको अपने पद पर निर्ड करके आप जा सकते हैं क्यूंकि आप पर मुझे पूर्ण विस्वास हैं कि जो आप निर्णर लेंगे उचित लेंगे योगी ब्यक्ति को सारी जीमेदारी सौंकर स्री मिहराज सद्कुर महराज के चड़ों में आते हैं और अपना सर्वस समर्पित कर देते हैं सद्कुर महराज लेटे होते हैं ये मिहराज आकर चड़ों में बढ़ाप करते हैं सत्कुम्हराई पूस्तिं कि कौब ही राज किरते हैं सत्कुम्हराज मैं इंग्राउटिकि आतम नो वरसुं का व्योग है व्योग के बार मिलन के घडियां बहुत ही सुकदाई उते हैं विरह में तरबने वाली आग्मा जब अपने प्राणे सुर्ख अपने सामने देखती है तो उस सुख का अंताचा वही लगा सकती है इता सुख तेरे विरह में सुख होसी कॉन्विलास आगे गटना क्या होती है अब समय पूरा होता है कल सुनिएगा कैसे कैसे समय बित्ता जाता है और नई नई गटना है सामने आती है जो हमारे लिए प्रणद आई है हर गटना हमारे जीवन में एक नय संदिश दे रही होती है और सत्ता होती है उसको अपने जीवन में आत्मसाथ करने के जबने तेरे यह बचन सुनके बालबाई पहुची दाए मेराज तुमें क्या हुआ मेराज तुमें क्या हुआ एते बुराबने आए एते बुराबने आए एते बुराबने आए लुराबने आए मेराबने आए झाल झाल